Hello learners, welcome to study with Arpit. आज की इस वीडियो में हम लोग जनरल साइंस के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, what is the chemical name of laughing gas. Laughing gas का रासायनिक नाम क्या है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा nitrous oxide. Nitrous oxide is the chemical name of laughing gas. Next question है, what is the example of gas lighter than air. हवा से हल्की गैस का उदाहरण देना है। तो उसका करेक्ट आंसर होगा hydrogen. Hydrogen is the gas which is lighter than air. Hydrogen एक ऐसी गैस है जो हवा से हल्की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the gas heavier than air. हवा से भारी गैस का नाम बताना है, ठीक है। तो उसका करेक्ट आंसर होगा carbon dioxide. Carbon dioxide is the gas which is heavier than air. हवा से भारी गैस कार्बन डाइऑक्साइड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the substance used in shining and match is. चमकने वाला और माचिस में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ कौन सा है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा phosphorus. Phosphorus is the substance used in shining and matches. जो माचिस होती है उसमें फॉस्फोरस का यूज़ किया जाता है, फॉस्फोरस केमिकल का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is called the most intelligent creature after man. मनुष्य के बाद सबसे समझदार जीव किसको कहा जाता है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा dolphin. Dolphin is the most intelligent creature after man. इंसान के बाद डॉल्फिन सबसे ज़्यादा समझदार जीव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज बम्बू। जो बांस होता है, बांस क्या है? ठीक है, तो उसका करेक्ट आंसर होगा ग्रास, मतलब जो बांस होता है वो घास होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which gas is mainly present in dung gas. गोबर गैस में कौन सी गैस प्रेजेंट होती है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा methane. Methane is mainly present in dung gas. गोबर गैस में मुख्यतः मीथेन की गैस प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which gas is there in cooking gas. Cooking gas में कौन सी गैस होती है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा propane and butane. Propane and butane gases are there in cooking gas. Cooking gas में प्रोपेन और ब्यूटेन गैस होती हैं। Next question, which gas is use to ripen fruits. फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा acetylene. Acetylene gas is used to ripen fruits. फलों को पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the disease is called goitre caused due to the deficiency of. जो गॉइटर नामक का जो रोग है वो किसकी कमी से होता है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा आयोडीन। ठीक है, आयोडीन की कमी से गॉइटर नाम का रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which method is use to determine the age of fossils. जीवाश्मों की आयु निर्धारित करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा carbon dating method. Carbon dating method is used to determine the age of fossils. Fossils की एज को डिटरमाइन करने के लिए कार्बन डेटिंग मेथड का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, kerosene oil in the lantern goes up.
in the light because of what? जो लाइंटन में जो मिट्टी का तेल होता है वो किसके कारण ऊपर की तरफ चढ़ता है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा ड्यू टू कैपिलरिटी। कैपिलरिटी की वजह से जो मिट्टी के तेल होता है वो आग की तरफ चढ़ जाता है, बत्ती की तरफ चढ़ जाता है। How many carats are there in pure gold? Pure gold में शुद्ध सोने में कितना कैरेट होता है? इसका करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी फोर कैरेट्स, चौबीस carat. Twenty four carats are there in pure gold. Pure gold में चौबीस कैरेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the primary colours? Prime, primary colours और प्राथमिक कलर कौन से कलर होते हैं? Blue, yellow and green are the primary colours. Blue, green and yellow are the primary colours. Next question है rain drops become round because of what? जो वर्षा की बूंदें होती हैं वो गोल हो जाती हैं, पर किसके कारण होती हैं? तो उसका करेक्ट आंसर होगा due to surface tension. Surface tension के कारण जो वर्षा की बूंदें होती हैं वो गोल हो जाती हैं। नेक्स्ट है divers take breath from which mixture of gases? जो गोताखोर होते हैं पानी के अंदर जो गोताखोरी करते हैं वो किससे सांस लेते हैं, कौन सी गैसों का मिश्रण का सांस लेते हैं? तो उसका करेक्ट आंसर होगा oxygen and helium. Oxygen and helium की जो गैस होती है वो गोताखोरों द्वारा ली जाती है जब वो पानी के अंदर गोताखोरी कर रहे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which gas was released in Bhopal gas accident? Bhopal gas दुर्घटना में कौन सी गैस रिलीज हुई थी? तो उसका करेक्ट आंसर होगा methyl isocyanate. Methyl isocyanate gas was released in Bhopal gas accident. Bhopal gas accident में मिथाइल आइसोसाइनेट नाम की गैस रिलीज हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the best form of water is? जो जल का सबसे शुद्ध फॉर्म है वो कौन सी है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा रेन वाटर। वर्षा का जल जल का सबसे शुद्धतम रूप है, यानी कि the best form of water is rainfall. Next question है which gas is called the noble gas? Noble gas कौन सी गैस कहलाती है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा helium. Helium is called the noble gas. Next question है which vitamin is obtained from the rays of the sun? सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा vitamin D. Vitamin D is obtained from the rays of the sun. सूर्य की किरणों से विटामिन डी प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which compound of silver was mainly used in photography? चांदी का कौन सा यौगिक मुख्यतः फोटोग्राफी में प्रयुक्त होता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा silver bromide compound of silver. जो सिल्वर ब्रोमाइड कंपाउंड है, सिल्वर का ही है, ये किस में यूज किया जाता है? फोटोग्राफी में यूज किया जाता है, मुख्यतः फोटोग्राफी में यूज किया जाता है। नेक्स्ट है diamond and graphite are allotropes of. जो हीरा और ग्रेफाइट हैं वो किसके एलोट्रॉप्स हैं, यानी कि अपरूप हैं? तो उसका करेक्ट आंसर होगा carbon. Diamond and graphite are allotropes of carbon. Carbon के अपरूप हैं diamond and graphite. Thank you for watching the complete video. I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक कीजिएगा, इस कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you.